Hello everyone, welcome to exam plus academy. आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे हमारे last 6 मंथ के आरबीआई सर्कुलर्स हम डिस्कस करेंगे, जिसमें हमने जनवरी से जून तक की सभी इंपॉर्टेंट आरबीआई सर्कुलर्स लिए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है वो एमसीक्यूज फॉर्म में लिए हैं, याद रखिएगा, विद इंपॉर्टेंट कंटेंट। ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही आपको कंटेंट मिलेगा RBI circular का, जिसमें आपको वीडियो को पॉज करके या फिर पीडीएफ डाउनलोड करके जरूर पढ़ना है। ये मैं आपको अपनी हर क्लास में बोलती हूँ। और कंप्लीट पीडीएफ आप लोग नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हो। जैसा आपको क्लास में पढ़ाया गया है एज it is आपको पीडीएफ में भी मिलेगा। हिंदी इंग्लिश जैसे पढ़ाया गया है वैसा ही मिलेगा, क्वेश्चन ऑप्शन एंड कंटेंट। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट ये क्लास रहने वाली है। Last 6 मंथ का RBI circular जनवरी से जून तक का, RBI grade B and RRB scale 2 and 3 के लिए। ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही कंटेंट रहेगा, याद रखिएगा। पीडीएफ के लिए आप लोग नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। और एक आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है कि अगर आप लोगों ने last 6 मंथ का, यानी कि जनवरी से जून तक का last 6 मंथ का बैंकिंग एंड Financial awareness की क्लास नहीं देखी है तो वो क्लास आप लोग जरूर देखिए। टॉपिक वाइज है, काफी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्लास रहने वाली है। Last 6 मंथ का जनवरी से जून तक की banking and financial awareness topic wise रहेगी, अलग अलग टॉपिक के साथ इसमें क्वेश्चन न्यूज कवर की गई है एमसीक्यूज फॉर्म में विद कंटेंट हिंदी इंग्लिश। जैसे कि आरबीआई न्यूज है, जीडीपी प्रेडिक्शंस है, बैंकिंग न्यूज है, अपॉइंटमेंट्स है, इस तरह से अलग-अलग टॉपिक के साथ। तो ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, इस क्लास को जरूर देखना है। और इसका अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो भी नीचे दिए गए लिंक से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। Last 6 मंथ का banking and financial awareness जनवरी से जून तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसमें इंपॉर्टेंट न्यूज एमसीक्यूज फॉर्म में ली गई हैं। टॉपिक वाइज मिलेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में। तो ये दोनों जो काफी इंपॉर्टेंट आपके रहने वाले हैं एग्जाम्स के लिए। Last 6 मंथ का RBI circular जनवरी से जून तक का, हिंदी इंग्लिश दोनों, RBI grade B and RRB scale 2 and 3 के लिए। ठीक है, और इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप लोग मुझे ज्यादा से ज्यादा ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इन सभी पे आपको किसी भी एग्जाम्स के रिलेटेड क्वेश्चंस भी जरूर देखने को मिलेंगे। तो ज्यादा से ज्यादा आप लोग ज्वाइन करिए, इंस्टाग्राम पे आप लोग जरूर फॉलो करिए, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। हमारी जो क्लास है वो है RBI circular last 6 month का, जनवरी से जून तक का। तो क्या क्या हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, RBI in news क्या क्या इसमें रहेगा। आरबीआई सर्कुलर्स तो रहेगा, banking licence, fine imposed on banks, RBI guidelines और आरबीआई कहता है, ये सभी कुछ आरबीआई सर्कुलर्स के अंदर हम कवर करेंगे अपनी आज की इस क्लास में। चलिए शुरू करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है ये देख लेते हैं।
Which city in Northeast India has recently became the location of a sub office of the Reserve Bank of India? पूछा क्या गया है कि उत्तर पूर्व भारत का कौन सा शहर हाल ही में आरबीआई के उप कार्यालय का स्थान बन गया है? ठीक है, इस तरह से एमसीक्यूज फॉर्म में आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, राइट आंसर आपने करना है। ठीक है, फिर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अब अगर आप लोगों को ये क्लास अच्छी लगती है तो इसको शेयर जरूर करिए, अदर स्टूडेंट्स को चैनल का नाम जरूर बताइए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? Which city in Northeast India recently became the location of a sub office of the RBI? Right answer क्या है इसका? कोहिमा। ठीक है, नॉर्थ ईस्ट कोहिमा। कोहिमा, कोहिमा जो है वो किसकी कैपिटल है? नागालैंड की है ना, तो नॉर्थ ईस्ट में नागालैंड और कैपिटल कौन सी है? कोहिमा। राइट आंसर क्या है? कोहिमा। से सिटी पूछी गई है ना, तो Kohima. RBI has taken a significant step towards strengthening in its presence in Northeast India by opening a sub office in Kohima, the capital of Nagaland. ठीक है, बोला गया है कि आरबीआई ने नागालैंड की राजधानी कोहिमा में एक उप कार्यालय यानी कि सब ऑफिस खोलकर उत्तर पूर्व नॉर्थ ईस्ट इंडिया में अपनी उपस्थिति मजबूत करने के दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। ठीक है, याद रखना नॉर्थ ईस्ट में जो आरबीआई है, नॉर्थ ईस्ट में किस सिटी में इसने सब ऑफिस खोला है, तो वो खोला है नागालैंड की कैपिटल जो है कोहिमा में। इस तरह से याद करते चलिएगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? RBI has announced plans to set up an office in Itanagar, the capital of Arunachal Pradesh. ठीक है, अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ना ईटानगर, तो वहां पे भी क्या बोला गया है कि आरबीआई ने अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर में एक कार्यालय स्थापित करने की योजना की घोषणा भी की है। Until the Itanagar office becomes operational, the Guwahati office will continue to serve the financial needs of Arunachal Pradesh. ठीक है, तो जब तक ईटानगर जो है ऑफिस चालू नहीं हो जाता तब तक गुवाहाटी ऑफिस और अरुणाचल प्रदेश की वित्तीय जरूरतों को पूरा करता रहेगा जो ऑलरेडी गुवाहाटी में ऑफिस है। ठीक है, तो आरबीआई ने नागालैंड की राजधानी में जो एक अपना सब ऑफिस खोला है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, वो क्यों खोला है? तो अपनी जो प्रेजेंस है, अपनी उपस्थिति है, उसको मजबूत करने की दिशा में एक, एक इम्पोर्टेंट स्टेप है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। ये काफी इंपॉर्टेंट लाइन है। ठीक है, इसको देख लेना। The RBI has taken a significant step towards the towards strengthening it, its presence in Northeast by India by opening a sub office in Kohima, the capital of Nagaland. ठीक है, इसके बाद जो आरबीआई का प्लान है वो कहाँ पे है? ईटानगर में, जो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है, वहां पे ऑफिस खोलने का। तब तक जो ऑफिस के जो जितने भी काम हैं, जितने भी फाइनेंशियल नीड्स हैं, वो गुवाहाटी ऑफिस से ही पूरी होती रहेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे।
What is the name of the financial inclusion dashboard recently launched by RBI? हाल ही में आरबीआई के द्वारा लॉन्च किए गए फाइनेंशियल इंक्लूजन वित्तीय समावेशन डैशबोर्ड का नाम क्या है? तो वो है अंतर्दृष्टि। ये मैंने कवर किया था, है ना। RBI Governor Shaktikanta Das recently unveiled a new financial dashboard, financial inclusion dashboard called Antardrishti. The dashboard aims to provide valuable insight and track the progress of financial inclusion by capturing relevant data. ठीक है, क्या बोला गया है इसमें कि आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय नामक एक वित्तीय समावेशन डैशबोर्ड का अनावरण किया है और डैशबोर्ड का उद्देश्य मूल्यवान अंतर्दृष्टि प्रदान करना और प्रासंगिक डेटा को कैप्चर करके वित्तीय समावेशन की प्रगति को ट्रैक करना है। याद रखिएगा, जो financial inclusion dashboard recently launch किया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, उसका नाम है अंतर्दृष्टि। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है? Ministry of MSME has authorized which of the following as a implementing agency to develop the, क्या डेवलप करने के लिए, तो उद्यम असिस्टेंट प्लेटफॉर्म यूएपी पूछा गया है कि एमएसएमई मिनिस्ट्री ने उद्यम असिस्टेंट प्लेटफॉर्म विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से किसे कार्यान्वयन एजेंसी के रूप में अधिकृत किया है। ठीक है, यानी कि इंप्लीमेंटिंग एजेंसी के लिए। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? SIDBI. SIDBI is the right answer. बोला क्या गया है? Ministry of MSME has authorized SIDBI as the implementing agency to develop the Udyam assistant platform for enabling registration of the informal micro enterprises and issuing them Udyam registration number URN and Udyam assist certificate. ठीक है, तो एमएसएमई मिनिस्ट्री ने अनौपचारिक सूक्ष्म उद्यमों यानी कि आईएमई, ठीक है, आईएमई क्या है? इनफॉर्मल माइक्रो एंटरप्राइजेस के रजिस्ट्रेशन को सक्षम करने और उद्यम पंजीकरण संख्या यूआरएन, ये क्या है? उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर और यूएपी उद्यम असिस्टेंट प्लेटफॉर्म की जारी करने के लिए, विकसित करने के लिए कार्यान्वयन एजेंसी के रूप में सिडबी को अधिकृत किया है। किसने? मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई। ठीक है, इस तरह से समझते जाना कि किस किस को इनके नाम आपने जरूर याद रखने हैं with full form. URN Udyam registration number, UAP Udyam assist platform और इनफॉर्मल माइक्रो एंटरप्राइजेस आईएमई, ठीक है, एंड उद्यम असिस्ट सर्टिफिकेट। ठीक है, इन सभी को विकसित करने के लिए एजेंसी आईए के रूप में सिडबी को अधिकृत किया है, इंप्लीमेंटिंग एजेंसी के रूप में। Government of India has clarified to RBI the IME are those enterprises which are unable to get registered on the Udyam registration portal due to lack of mandatory required documents such as permanent account number और goods and service tax identification numbers को बोलेंगे जीएसटीआईएन। ठीक है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आरबीआई को ये स्पष्ट किया है कि आईएमआई वे उद्यम हैं जो स्थायी खाता संख्या यानी कि पैन नंबर या वस्तु एवं सीधी सीधी बात है जीएसटीआईएन जैसे अनिवार्य आवश्यक दस्तावेजों की कमी के कारण उद्यम पंजीकरण पोर्टल यूआरपी यानी कि यूआरपी क्या हो जाएगा इसका, उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर यूआरएन, ठीक है, पर पंजीकृत होने में समर्थ है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। According to RBI, levy of charges on forex prepaid cards, store value cards, travel cards is to be done in rupees. Rupees is the right answer, ठीक है। तो आरबीआई के अनुसार forex prepaid card, store value card, travel card पर शुल्क लगाना रुपीस में किया जाना है, ठीक है, रुपीस में शुल्क लगाया जाएगा। A few authorized person are levying certain, certain fees charges which are payable in India on such instruments in foreign currency. It is advised that fees charges payable in India have to be denominated and settled in rupees only. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट में क्या है, the direction contains in this circular have been issued under section 10 11 in Forex Exchange Management Act 1999 and are without prejudice to permission approvals if any required under any other law. ठीक है, इस तरह से क्या बोला गया है कि आरबीआई के अनुसार forex prepaid card, store value card, travel card पर शुल्क लगाना रुपीस में किया जाना है। ये सारे पॉइंट्स क्लियर करते चलना, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में। नेक्स्ट पे चलेंगे। The facility for deposit and और exchange of rupees 2000 bank note shall be available for members of the public up to कब तक के लिए पूछा क्या गया है इसमें कि 2000 रुपये के बैंक नोटों को जमा करने या बदलने की सुविधा जनता के लिए कब तक उपलब्ध रहेगी, तो 30 ऑफ सितंबर 2023, 30 सितंबर 2023 तक रहेगी। आप बैंक के जो 2000 के नोट हैं उनको बदल सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं, ये इसमें बोला गया है, ठीक है। क्या बोला गया है, rupees 2000 denomination bank note will introduced in November 2016 under section 24 of RBI Act 1934. Next है the facility of deposit and or exchange of rupees 2000 bank note shall be available for members of the public up to September 30, 2023. तो 2000 के जो नोट हैं बैंक नोट दो नवंबर 2016 में आरबीआई अधिनियम 1934 की धारा के तहत पेश किया गया था और 2000 के बैंक नोट को जमा करने या बदलने की सुविधा जनता के लिए 30 सितंबर 2023 तक ये अब उपलब्ध रहेगी, अवेलेबल रहेगी। ये भी याद रख लेना कि ये जो नोट है ये 30 सितंबर 2023 तक जो है काम जो चालू रहेंगे, इसको बदल सकते हैं आप 30 सितंबर 2023 तक, ठीक है। अब 2000 रुपये का जो नोट है, लेकिन ये भी है कि 2000 रुपये का नोट कब जारी किया गया था, तो नवंबर 2016 में जारी किया गया था 2000 रुपये का नोट।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या बोला गया है इसमें कि deposit of rupees 2000 bank note into accounts maintained with all banks can be made in the usual manner, that is without restriction and subject to compliance with extant KYC norms and other applicable statutory requirements. The bank shall also be required to comply with cash transaction reporting and suspicious transaction reporting requirements where applicable. ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट में क्या है, the facility for exchange of rupees 2000 bank note shall be provided to all members of the public by all banks through their branches. Next, with a view to minimize convenience to the public, to ensure operational convenience and avoid disruption of the regular activities of bank branches, all banks may exchange rupees 2000 bank notes up to a limit of 20,000 at a time. ठीक है, बोला गया है कि जनता की सुविधा, सॉरी, जनता की असुविधा को कम करने के लिए परिचालन सुविधा को सुनिश्चित करने और बैंक की ब्रांचेस को नियमित गतिविधियों में व्यवधान से बचने के उद्देश्य से सभी बैंक एक समय में कितना 20,000 की सीमा तक 2,000 के बैंक नोट बदल सकते हैं। ठीक है, एक बार में 20,000 रुपये तक के जो आपके पास 2,000 के नोट हैं वो बदले जा सकते हैं, ये डिसीजन लिया गया है। और रुपीस दो हजार, दो हजार के जो बैंक नोटों के विनियमन की सुविधा सभी बैंकों द्वारा अपनी शाखाओं के माध्यम से जनता के सभी मेंबर्स को प्रदान की जाएगी। सभी लोग जाके कर सकते हैं ये सब चीजें। ठीक है, और जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपने पढ़ने हैं, वीडियो को पॉज करके पीडीएफ डाउनलोड करके कुछ अगर आपको मिस रह गया है तो ठीक है, कुछ भी मिस हुआ है तो आपने इसको जरूर पढ़ना है। और ये मैं हर अपने क्वेश्चन में बोलती हूँ कि आप अपने जो कंटेंट हैं इसको जरूर पढ़िए, पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़िए, पॉज करके पढ़िए वीडियो को, जैसे भी होता है लाइन बाय लाइन कंटेंट पढ़िए। क्वेश्चन डीप में पूछे जा रहे हैं, पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे जो आने वाले एग्जाम्स हैं, और बहुत सारे क्वेश्चंस कंटेंट से आए हैं, इसीलिए आपको इंपॉर्टेंट कंटेंट्स प्रोवाइड किया जाता है और आपने इसको पढ़ना है लाइन बाय लाइन, जैसा सुटेबल है वैसे पढ़िए। ठीक है, इसीलिए आपको ये सब दिया जाता है। हम चलेंगे <clears throat> next question पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, priority sector lending targets of primary cooperative banks has been extended up to. पूछा क्या गया है इसमें कि प्राथमिक शहरी सहकारी बैंकों के लिए प्राथमिकता क्षेत्र लोन लक्ष्य को कब तक बढ़ा दिया गया है? तो thirty first of March 2026, 31 मार्च 2026 तक बढ़ा दिया गया है। ठीक है, क्या बोला गया है? The PSL targets for UCBs were revised in 2020 in order to ensure a non-disruptive transitions in glide path was provided till 31st of March 2024 to achieve the revised targets with a view to ease the implementation challenges faced up by the UCBs. It has been decided to extend the phase in time for achievement of the set targets by 2 years up to 31st of March 2026. Further suitable incentive shall be provided to UCBs that have met the prescribed targets as on 31st March 2023. Detailed circular on the matter will be issued separately. बोला क्या गया है इसमें कि यूसीबीज के लिए पीएसएल लक्ष्यों को 2020 में संशोधित किया गया था और बोला गया है कि इनको सुनिश्चित करने के लिए संशोधित लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए 31 मार्च 2024 तक एक आसान मार्ग प्रदान किया गया है। और यूसीबीज के सामने आने वाले सभी जो चुनौतियां हैं उनको कम करने के लिए, जो लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए चरण समय को 2 साल यानी कि 31 मार्च 2016 तक बढ़ाने का निर्णय भी लिया गया है। ठीक है, और बोला गया है कि यूसीबीज को उपयुक्त प्रोत्साहन प्रदान किया जाएगा जिन्होंने 31 मार्च 2023 तक निर्धारित लक्ष्यों को पूरा करने, पूरा कर लिया है। Next question, where is the headquarter of the Cosmos Cooperative Bank? तो कॉस्मोस सहकारी बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है, कहाँ पर है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस में इंफॉर्मेशन है, न्यूज है, इसलिए ये क्वेश्चन लिया गया है। Pune is the right answer. The Cosmos Cooperative Bank is headquarter in Pune, Maharashtra. The RBI has granted approval for the, for the voluntary scheme of amalgamation of Maratha Sahakari Bank with the Cosmos Cooperative Bank. The merger is set to take effect from 29th of May 2023 as announced by the RBI. This decision comes after Maratha Sahakari Bank, established in 1946 with 7 branches in Mumbai, had been placed under regulatory directions by the central bank since 31st of August 2016. ठीक है, बोला क्या गया है इसमें कि आरबीआई ने the Cosmos Cooperative Bank, the Cosmos Cooperative Bank के साथ मराठा सहकारी बैंक के विलय की स्वैच्छिक योजना को मंजूरी दे दी है। किन किन का यहाँ पे मर्जर है? तो मर्जर है the Cosmos cooperative bank और मराठा सहकारी बैंक। ठीक है, आरबीआई ने इनकी मंजूरी को ग्रांट कर लिया है, अप्रूवल दे दिया है। ठीक है, क्या बोला गया है नेक्स्ट पॉइंट में? बोला गया है कि आरबीआई की घोषणा के अनुसार जो मर्जर है वो 29 मई 2023 को प्रभावी होगा। ठीक है, और यह निर्णय 1946 में मुंबई में 7 ब्रांचेस के साथ स्थापित मराठा सहकारी बैंक को 31 अगस्त 2016 से केंद्रीय बैंक के द्वारा नियामक निर्देशों के तहत रखे जाने के बाद से आया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये न्यूज है, इसके रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया था कि हेडक्वार्टर कहाँ पर है द कॉस्मोस कोऑपरेटिव बैंक का। जैसा न्यूज है एज इट इज तो आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जा सकता ना, तो इसी के रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है। न्यूज ये है कि इनका मर्जर हो गया है बैंक्स का, ठीक है। ये आप पूरा कंप्लीट डिटेल्स में पढ़ के जाइएगा जरूर, ठीक है। ऐसा ही ये नहीं कि मैम ने सिर्फ क्वेश्चन पढ़ा है तो हमने याद कर लिया कॉस्मोस कोऑपरेटिव बैंक का हेडक्वार्टर है पुणे, बात खत्म। ये कंटेंट जरूर पढ़ना है, ऐसा नहीं है कि इसको छोड़ देना है, सिर्फ इतना पढ़ के चले जाना है। हम्म, कंटेंट जरूर पढ़िएगा जैसे सुटेबल है हिंदी इंग्लिश दोनों में। ये न्यूज है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, the RBI has taken a significant step to enhance trade receivables discounting system trades by allowing insurance companies to participate as stakeholders under the expanded trades guidelines who can participate as financiers। ठीक है, आरबीआई ने बीमा कंपनियों को हितधारकों के रूप में भाग लेने की अनुमति देकर व्यापार प्राप्य छूट प्रणाली यानी कि ट्रेड्स को बढ़ाने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है और विस्तारित टीआरडीएस दिशा निर्देशों के तहत फाइनेंशियरों के रूप में कौन भाग ले सकता है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है, कौन ले सकता है। ठीक है, क्या पूछा गया है कि stakeholders under the expanded trades who can participate as financiers। तो entities permitted under the Factoring Regulation Act FRA and its rules। ठीक है, option C is the right answer. क्या बोला गया है इसमें, entities permitted under the Factoring Regulation Act FRA and its rules participate as financiers। ठीक है, RBI has taken a significant step to enhance trade receivables discounting system by allowing insurance companies to participate as stakeholders। ठीक है, आरबीआई ने बीमा कंपनियों को हितधारकों के रूप में भाग लेने की अनुमति देकर व्यापार प्राप्य छूट प्रणाली को बढ़ाने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। Next question, which of the following has launched the G twenty tax print 2023? तो G twenty tax print 2023 को किसने लॉन्च किया है? तो लॉन्च किया है both the Bank of the International Settlement and the Reserve Bank of India. Option C is the right answer. क्या बोला गया है इसमें कि RBI and the BIS, what is the BIS? Bank for International Settlement, short में क्या बोलेंगे BIS, have announced the launch of the G20 Tax Sprint 2023, a global competition aimed at improving cross-border payments through innovative technology solutions। ठीक है, तो आरबीआई और बीआईएस ने G20 टैक्स स्प्रिंट के लॉन्च की घोषणा की है और एक वैश्विक प्रतियोगिता है जिसका उद्देश्य नवीन प्रौद्योगिकी समाधानों के माध्यम से सीमा पार भुगतान में सुधार करना है। ठीक है, इसका मेन ऑब्जेक्ट है, मेन एम है, वो क्या है? तो global competition aimed at improving cross border payments through innovative technology. ठीक है, इसका है मेन एम कि इंप्रूव करना है क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स को किस through a innovative technology solution. ठीक है, RBI and BIS have announced the launch of the G20 Tech Sprint 2023. Clear? Next question. What is the purpose of the 100 days 100 page campaign launched by the Reserve Bank of India? तो आरबीआई के द्वारा 100 डेज 100 पेज अभियान का उद्देश्य क्या है? आरबीआई के द्वारा शुरू किए गए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपना एक कैंपेन जो है वो लॉन्च किया है। उस कैंपेन का क्या नाम है? 100 डेज 100 पेज। तो इसका, इस कैंपेन का क्या पर्पस है? तो इसका पर्पस है to reduce the quantum of unclaimed deposits in the banking system and return them to their rightful owners claimants. ठीक है, option B is the right answer. इसलिए it is the purpose of this campaign. Campaign का नाम है 100 डेज 100 पेज। ठीक है, RBI has announced the launch of a special 100 day campaign to trace and settle unclaimed deposits in every district of the country. ठीक है, under the campaign which will begin on 1st of June 2023, banks will trace and settle their top 100 unclaimed deposits in each district. बोला गया है कि आरबीआई ने देश के हर जिले में अनक्लेम्ड डिपॉजिट का पता लगाने और निपटाने के लिए 100 दिनों के एक विशेष अभियान की शुरुआत की घोषणा की है। ठीक है, अनक्लेम्ड, कभी-कभी हिंदी में ना मीनिंग कुछ अलग ही हो जाता है, पता नहीं क्या हो जाता है, तो इसलिए कुछ चीजें ना इंग्लिश में क्लियर करते चलिएगा। ठीक है, इसलिए आपको कंटेंट में दिया जाता है। क्या बोला गया है कि अभियान के तहत 1 जून 2023 से शुरू होगा और प्रत्येक बैंक, बैंक प्रत्येक जिले में अपनी शीर्ष 100 अनक्लेम्ड, अनक्लेम्ड डिपॉजिट राशियों का पता लगाएँगे और उनका निपटान करेंगे। ठीक है, ये इसका मेन एम है, ये आप लोग इसमें देख सकते हैं कंटेंट में। ये याद रखिएगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 100 डेज 100 पेज कैंपेन लॉन्च किया है और इसका मेन पर्पस है to reduce the quantum of unclaimed deposit in banking system and return them to their rightful owners and claimants. ठीक है, next question, what happens the unclaimed deposit in saving current accounts और term deposit not claimed within 10 years from the date of maturity? हम्म, तो पूछा गया है कि डेट ऑफ मैच्योरिटी से 100 वर्षों के भीतर बचत या चालू खातों या फिर मियादी जमा राशियों में दवा न किए ज-, दावा ना किए गए जमा राशियों का क्या होता है? They are transfer to the depositors education and awareness fund maintain by the Reserve Bank of India. ठीक है, इसमें बोला गया है कि unclaimed deposits in saving current accounts और term deposit not claimed within 10 years for the from the date of maturity are classified unclaimed deposits. These amounts are transferred by banks to the depositors education and awareness fund maintained by RBI. इसमें बोला गया है कि जब जो भी बचत खाते हैं, जो उनकी जो जमा राशि है उनकी मैच्योरिटी की तारीख से 10 साल के भीतर कोई दावा नहीं किया जाता है तो ये जो जमा राशि है इसको कहाँ ट्रांसफर किया कर दिया जाता है? तो depositors education and awareness fund जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा मेंटेन किया जाता है, ये जो अमाउंट है इसको वहां पर ट्रांसफर कर दिया जाता है। जो इसकी मैच्योरिटी डेट है उसके 10 साल के अंदर तक भी कोई भी इसका जो वो जो कोई भी दावेदार जो बोलते हैं वो नहीं आता है तो ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The RBI has taken significant action in the financial sector, cancelling the certificate of registration of 7 NBFCs and accepting the surrender permits of 14 NBFCs. What is the principal business of NBFCs? पूछा क्या गया है इसमें कि आरबीआई ने 7 एनबीएफसीज के रजिस्ट्रेशन के प्रमाण पत्र को रद्द करते हुए फोर्टीन, 14 यानी कि 14 एनबीएफसी के सरेंडर परमिट को स्वीकार करते हुए वित्तीय क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्रवाई की है। एनबीएफसी का प्रमुख व्यवसाय क्या है? ठीक है, मेन काम जो पूछा गया है एनबीएफसी का वो क्या है? तो एनबीएफसी का मेन जो बिजनेस है वो है loan and advances, acquisition of securities, leasing, hire purchase etcetera, the main business of NBFC. ठीक है, एक बार रिपीट कर दूं, the what is the principal business of NBFCs? The business is loan and advances, acquisition of securities, leasing, hire purchases etcetera. RBI has taken significant action in the financial sector, cancelling the certificate of registration of 7 NBFCs and accepting the surrender permits of 14 NBFCs. ठीक है, next question. RBI accept banks to completely stop using LIBOR by July. What is the full form of LIBOR? ये मैंने काफी बार बताया है, इसका फुल फॉर्म है लंदन इंटरबैंक ऑफर रेट। ठीक है, आरबीआई को ये उम्मीद है कि जुलाई तक बैंक लिबोर का इस्तेमाल पूरी तरह से बंद कर देगा। लिबोर का फुल फॉर्म क्या है? लिबोर का फुल फॉर्म है London interbank offered rate is the full form of LIBOR. क्या इंफॉर्मेशन है? RBI has instructed financial institutions and banks to adopt an alternative reference rate, primarily the SOFR. ये क्या है? Secured Overnight Financing Rate, and their reliance on the scandal shrouded London Interbank Offer Rate and Mumbai Interbank Forward Outright Rate यानी कि MIFOR by July 1st. ठीक है, the central bank has said the most new transactions now use SOFR and the modified Mumbai Interbank Forward Outright Rate as benchmarks. ठीक है, next question.
What does the RBI annual report for financial year 23 reveal about the circulation of counterfeit currency in India? Financial year 2023 के लिए आरबीआई की वार्षिक रिपोर्ट भारत में नकली मुद्रा के प्रचलन के बारे में क्या बताती है? तो वो राइट आंसर क्या है? The detection of fake rupees 500 note increased by 14% compared to financial year 2022। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसके, क्या हैं देख लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट है the RBI annual report for the fiscal year 22-23 has shed light on the increasing number of counterfeit banknotes in circulation in India. तो वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए आरबीआई की वार्षिक रिपोर्ट ने बताया है कि भारत में चलन में नकली नोटों की बढ़ती संख्या पर प्रकाश डाला गया है। The report highlights a significant rise in the detection of fake rupees 500 notes compared to the previous year. Additionally, it provides insight into the dominance of rupees 500 and rupees 2000 banknotes in terms of value, as well as the prevalence of fake notes in other denominations. Next point है, the report also addresses the decision to withdraw rupees 2000 banknotes from circulation. Let's delve into the details. बोला गया है कि रिपोर्ट में पिछले वर्ष की तुलना में 500 रुपये की नकली, नकली नोटों की पहचान में उल्लेखनीय वृद्धि पर भी प्रकाश डाला गया है और इसमें बताया गया है कि 2000 रुपये के नोटों को वापस लेने के निर्णय को भी संबोधित किया है और ये 500 रुपये और 2000 रुपये के बैंक नोट के साथ साथ अन्य मूल्य वर्ग के नकली नोटों के प्रसार के बारे में भी इस रिपोर्ट में बताया गया है। काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन रहा है आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपने इसको जरूर पढ़ना है और कंटेंट जो प्रोवाइड किया गया है ये आपने जरूर पढ़ना है, जैसे भी आपको सुटेबल हो। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है? The All Banks Employee Association AIBEA has announced plans to establish an online bank clinic to assist retail bank customers with grievances redressal. What is the primary purpose of the bank clinic introduced by AIBEA? AIBEA क्या है? तो All India Bank Employee Association है। पूछा गया है कि इसका क्या पर्पस है, प्राइमरी पर्पस क्या है द बैंक क्लिनिक जो इंट्रोड्यूस किया है AIBEA ने, तो इसका मेन पर्पस है to provide customers with a platform to raise their concern and grievances. Option A, to improve customer satisfaction and loyalty. Option B, to improve to, to provide feedback to banks on areas of service deficiencies. Right answer क्या हो जाएगा? All of the above is the right answer. ठीक है, बोला गया गया है कि अखिल भारतीय बैंक कर्मचारी संघ ने खुदरा बैंक ग्राहकों को शिकायत निवारण में सहायता करने के लिए एक ऑनलाइन बैंक क्लिनिक स्थापित करने की योजना की घोषणा की है। AIBEA द्वारा शुरू किए गए बैंक क्लिनिक का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? तो वो ये सभी पॉइंट्स हैं, आप देख सकते हैं। बोला क्या गया है इसमें, जो डिटेल्स में आपको एक्सप्लेन किया गया है, इसमें बोला गया है the AIBEA has announced plans to establish an online bank clinic to assist retail bank customers with grievances Uh, AIBEA General Secretary C.H. Venkatachalam started that once a customer files a complaint with the bank clinic, AIBEA teams will work with the bank's addresses to the issue. ठीक है, और अभी प्रेजेंट में कौन है AIBEA के जनरल सेक्रेटरी, इनका क्या नाम है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनका नाम है सी एच वेंकटचलम। ठीक है, next question, as per master circular housing finance for UCBs, what is the maximum period for repayment of housing loans? पूछा गया है कि मास्टर सर्कुलर के अनुसार यूसीबी के लिए आवश्यक वित्त आवास ऋण की चुनौती के लिए अधिकतम अवधि क्या है? तो वो है 20 साल, 20 years is the right answer. ठीक है, housing loans may be repayable with a maximum period of 20 years including moratorium or repayment holiday. The moratorium or repayment holiday may be granted or at the option of the beneficiary till completion of construction of 18 months from the date of disbursement of first installment of the loan, whichever is earlier. ठीक है, इसी के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, डिटेल्स में आपको दिया गया है, आप इसको जरूर पढ़िए, वीडियो को पॉज करके या पीडीएफ डाउनलोड करके जैसे आपको सुटेबल है। हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। What shall be minimum net worth of tier 1 UCBs operating in a single district? तो एक ही जिले में कार्यरत टियर 1 यूसीबीज की न्यूनतम जो पूछा गया है मिनिमम नेटवर्थ क्या होगी? क्या होगी? 2 करोड़ रुपए। ठीक है, rupees 2 crore is the right answer. तो बोला गया है तो tier 1 UCBs in a single district shall have minimum net worth of rupees 2 crore. Next क्या है? All other UCBs shall have minimum net worth of rupees 5 crore. बोला गया है कि इसके अलावा जो अदर यूसीबीज हैं उनकी न्यूनतम नेटवर्थ कितनी होनी चाहिए? 5 करोड़। लेकिन एक ही जिले में यानी कि single district shall have minimum net worth of rupees 2 crore. जो एक ही जिले में tier 1 UCBs operating in a single district उनकी नेटवर्थ कितनी होनी चाहिए? 2 करोड़। इसी के रिगार्डिंग है अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, बहुत डिटेल्स में दिया गया है सारे पॉइंट्स, ऊपर इंग्लिश नीचे हिंदी। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। What is the eligibility criteria for SHG to avail loans under Deen Dayal Antyodaya, Antyodaya Yojana National Rural Livelihoods Mission Scheme DAY D NRLM? ठीक है, पूछा क्या गया है? दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन योजना के तहत ऋण प्राप्त करने के लिए एसएचजी के लिए पात्रता मानदंड क्या है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑल ऑफ द अबव। ये सभी जो आपको पॉइंट्स दिए गए हैं ए बी सी डी, तो राइट आंसर है all of the above. SHG should be in active extensions of at least 6 months as per their book of accounts and not from the date of opening of SNB account. SHG, SHG, ठीक है, क्या बोला गया है? Should be practicing.
Panchsutras in regular meetings, regular savings, irregular interloaning, timely repayments, and up-to-date books of accounts. SHG should qualify as per grading norms fixed by NABARD. As and when the federation of the SHG come into existence, the grading exercise may be done by the federation to support the bank. The existing deficient SHG are also eligible for credit if these are revived and continue to be active for a minimum period of 3 months. Right answer क्या हो जाएगा? Option E, all of the above is the right answer. इसी के रिगार्डिंग आपको काफी पॉइंट्स दिए गए हैं, तो ये सारे पॉइंट्स आपने पढ़ने हैं, पॉइंट बाय पॉइंट आपको सारे पॉइंट्स दिए गए हैं। इतने पॉइंट्स हम यहाँ पर डिस्कस नहीं कर सकते, अपने वीडियो को पॉज करके या फिर पीडीएफ डाउनलोड करके इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग पूरी इंफॉर्मेशन लेनी है, क्योंकि क्वेश्चन कैसे भी बन सकता है, ठीक है। इसलिए घुमा फिरा के क्वेश्चन, डीप में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपने सारी डिटेल्स में एक्सप्लेनेशन के साथ हर न्यूज, हर क्वेश्चन पढ़ना है, इसलिए आपने इसको पढ़ना है, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट पे। In Prime Finserv received NBFC's licence from RBI. Where is the headquarter in Prime? Headquarter कहाँ पे है इसका? बेंगलोर में, ठीक है। न्यूज क्या है इससे रिलेटेड, जो न्यूज बनती है वो देख लेते हैं। पूछा क्या गया है, इन प्राइम फिनसर्व को आरबीआई से एनबीएफसी लाइसेंस प्राप्त हुआ है। इन प्राइम का हेडक्वार्टर बेंगलोर में है। In Prime Finserv is a brand owned by STK Credit Private Limited, a NBFC is headquartered in Bangalore. In Prime is on mission to redefine the way informal customer access formal finance. ठीक है, it is focused on providing financial services to the prime segment of India's informal economy, which consists of around 50 million households with an annual credit needs of rupees 5 lakh crore. ठीक है, तो बोला क्या गया है इसमें कि in Prime Finserv STK Credit Private Limited के स्वामित्व वाला एक ब्रांड है जो एक एनबीएफसी है जिसका हेडक्वार्टर बेंगलोर में है। इन प्राइम अनौपचारिक कस्टमर्स की औपचारिक वित्त तक पहुँचने के तरीके को फिर से परिभाषित करने के मिशन पर है। यह भारत की अनौपचारिक अर्थव्यवस्था को प्राइम खंड को वित्तीय सेवाएँ प्रदान करने पर केंद्रित है, जिसका लगभग 50 मिलियन परिवार शामिल है, जिनकी वार्षिक ऋण आवश्यकता 5 लाख रुपए तक है। ठीक है, next question, in April 2023 RBI released master direction on outsourcing of information technology services by banks. NBFCs are regulated entities. These directions shall come into effect from dash. तो अप्रैल 2023 में आरबीआई ने बैंकों, एनबीएफसी और विनियमित संस्थाओं द्वारा सूचना प्रौद्योगिकी सेवाओं की आउटसोर्सिंग पर मास्टर डायरेक्शन जारी किया है। ये निर्देश जो है वो कब से लागू होंगे? First October 2023 is the right answer. The underlying principle of these direction is to ensure that outsourcing arrangements Neither diminish RE's ability to fulfill its obligations to customers nor impede effective supervision by the RBI. With a view to provide RE's adequate time to comply with the requirements to enclose, direction shall come into effect from 1st October 2023. ठीक है, next question. Public sector banks in India have transferred a total of rupees 35,012 crore in unclaimed deposit to the RBI. ठीक है, बोला क्या गया है कि भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों ने आरबीआई को अनक्लेम्ड डिपॉजिट जमा में, सॉरी, अनक्लेम्ड डिपॉजिट में कुल 35,012 करोड़ रुपए हस्तांतरित किए हैं। ठीक है, कितना, कितना अमाउंट है टोटल अनक्लेम्ड डिपॉजिट का इंडिया में सभी बैंकों में? 35,012। ठीक है, ये अमाउंट याद रखना। Several public sector banks in India have transferred a total of rupees 35,012 crore यानी कि 4.7 billion dollar in unclaimed deposit to the RBI. The moves comes as a part of, of an effort to reduce the amount of unclaimed funds held by bank and ensure that the money is put to productive use. ठीक है, तो भारत के जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं <clears throat> उन बैंकों ने आरबीआई को लावारिस जमा में कुल कितना यानी कि अनक्लेम्ड डिपॉजिट में 35,012 करोड़ रुपए हस्तांतरित ट्रांसफर किए हैं और ये स्टेप बैंकों के द्वारा रखे गए अनक्लेम्ड डिपॉजिट की मात्रा को कम करने और सुनिश्चित करने के, के प्रयास के तहत उठाया गया है ये कदम। और ये जो अमाउंट है, ये जो मनी है, it is, it is put to productive use, कुछ प्रोडक्टिव यूज किया जाएगा इसका। The largest transfer was made by SBI which transfer कितना 13,274 करोड़ रुपए सबसे ज्यादा ट्रांसफर किया है एसबीआई ने, कितना 13,274 करोड़ टू द डिफ। ये ना इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, बहुत छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, क्योंकि क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाएगा कि किस बैंक ने सबसे ज्यादा अनक्लेम्ड डिपॉजिट जो ट्रांसफर किया है आरबीआई को, तो वो किया है एसबीआई ने। कितना अमाउंट के किया है अगर क्वेश्चन में पूछ लिया जाएगा तो आपने याद रखना है कि सबसे ज्यादा अमाउंट एसबीआई ने ट्रांसफर किया है 13,274 करोड़ रुपए। ठीक है, टोटल अमाउंट कितना है पब्लिक सेक्टर बैंक का अनक्लेम्ड डिपॉजिट का जो आरबीआई को ट्रांसफर किया है वो है 35,012 करोड़ रुपए। सबसे ज्यादा किसने किया है? एसबीआई ने। कितना किया है? तो वो किया है 13,274 करोड़ रुपए। ठीक है, इसी के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये भी आप लोग देख सकते हैं। आप लोग मुझसे किसी भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरीज के रिगार्डिंग आप लोग मुझे इन सब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। What is the minimum net owned fund for ARC obtaining the certificate of registration on or after October 11, 2022? बोला गया है कि 11 अक्टूबर 2022 को या उसके बाद पंजीकरण प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाले एआरसी के लिए न्यूनतम शुद्ध स्वामित्व निधि क्या है? तो 300 करोड़ इज द राइट आंसर। ठीक है, Minimum required NOF on 11th of October 2022 rupees 100 crore. By March 31st 2024 rupees 200 crore. By March 31st 2026 rupees 300 crore. ठीक है, net on fund for ARC shall be minimum rupees 300 crore on an ongoing basis with effect from 11th of October 2022. Consequently, any ARC obtaining the certificate of registration on or after, after October 11, 2022. ठीक है, ये जो आपको टेबल दी है इसमें सब कुछ एक्सप्लेन किया गया है, वो ही डिटेल्स में आपको नीचे हिंदी इंग्लिश दोनों में एक्सप्लेन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा क्या गया है, what is the theme of the software application developed for the for has been developed for processing of application for licensing of FFMC, full form full fledged money changers, non-banks authorized, authorized, authorized dealers AD cat second. ठीक है, पूछा क्या गया है आपसे इसमें कि what is the name of the software application developed for has been developed for processing of application for licensing of, of FFMC non-bank authorized dealer cat 11. Right answer क्या है? AP Connect. AP Connect is the right answer. ठीक है, AP Connect application broadly consists of the following facilities functionalities. बोला क्या गया है, फर्स्ट में देख लेते हैं, registration and licensing of new companies as well as existing authorized person. FFMC, non-bank AD Cat 11, NBFC eligible for AD Cat second. ठीक है, सेकंड क्या है, registration of new branches, registration of temporary money changing facilities, registration of franchises, authorization of Indian agents under MTSS, upgradations of FFMC to non-bank AD Cat 11, renewal of licenses, opening of foreign currency accounts, opening of nostro accounts for eligible entities, voluntary surrenders of license, right of foreign currency notes और submission of returns statements. सारे पॉइंट्स मैंने आपके लिए आई हूँ। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। RBI has announced a new framework for offering green deposit to customers with the objective of developing a green finance ecosystem in India. This framework come into effect from 1 June 2023. ठीक है, पूछा क्या गया है कि आरबीआई ने भारत में ग्रीन फाइनेंस इकोसिस्टम विकसित करने के उद्देश्य से ग्राहकों को ग्रीन डिपॉजिट की पेशकश के लिए एक नई रूपरेखा की घोषणा की है। ये जो ढांचा है ये कब से ये फ्रेमवर्क होगा, 1 जून 2023 से लागू। A green deposit is the type of interest bearing deposit that is received by the regulated entity for a specified period and the funds are reserved for use in green finance. ठीक है, the guidelines apply to scheduled commercial banks excluding regional rural banks, local area banks, payments bank and housing finance companies as well as deposit taking non banking financial companies. ठीक है, तो ये जो दिशा निर्देश हैं वो इन सभी में लागू होंगे। ठीक है, जो आपको दिए गए हैं। However, certain industries such as nuclear power, direct waste incinerations, alcohol, tobacco, palm oil, landfill projects or hydroelectric plants larger than 25 megawatt and renewable energy projects genera-, generating energy from biomass using feedstock from protected areas are excluded from the framework. Next question. What is the name of centralized portal to be launched by RBI for licensing approval application? Right answer क्या है इसका? प्रवाह। ये हमने काफी बार डिस्कस किया है। RBI is set to introduce a new secured web-based portal called Pravah. Full form Platform for Regulatory Application Validation and Authorization is the full form of Pravah. Aimed at simplifying and streamlining the application processes, it will provide transparent timelines for the decision-making process of, of the application approval sought by the applicants. ठीक है, इसी के रिगार्डिंग कुछ आप अगर आपसे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा तो वो कुछ इस तरह से होगा। पूछा गया है कि consider the following statement regarding Pravah platform. पूछा गया गया है क्वेश्चन में which of the statement given above is are correct, तो कौन सा करेक्ट है इसे पूछा गया है। तो Pravah stand for platform for regulatory application validation and authorization is the correct. Pravah has been launched by SEBI for trading, wrong. Pravah has been introduced by RBI for licensing approval applications, right. Right answer जाएगा option C 1 and 3 only is the right answer. इस तरह से स्टेटमेंट में क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, सैंपल है, आप लोग इस तरह से याद करिएगा। ठीक है, चलेंगे next. When was RBI foundation day observed in 2023? ठीक है, क्वेश्चन आपको लग रहा होगा ये इतना हलवा सा क्वेश्चन, इजी सा क्वेश्चन क्यों ले लिया। ठीक है, क्वेश्चन क्यों ले लिया? फर्स्ट अप्रैल, इसके रिगार्डिंग न्यूज है। ठीक है, RBI was established on 1st April 1935 in accordance with the provision of the RBI Act 1934. The central office of the RBI, initially set up in Kolkata, was permanently moved in 1937. Recently किसी बैंक में पूछा गया था कि आरबीआई का ऑफिस जो है वो कब मुंबई शिफ्ट हुआ है, वो 1937 में हुआ है। ठीक है, पहले कहाँ पे था? 1935 में जब स्टैब्लिश हुआ था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कोलकाता में था, तो परमानेंटली शिफ्ट हो गया मुंबई में 1937 में। ठीक है, ये लाइन याद रखनी थी, इसलिए ये न्यूज दी थी। Next question, which of the following statement regarding RBI is not true? इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे इस इंफॉर्मेशन पे बेस्ड। ठीक है, क्या राइट आंसर है?
Not true पूछा गया है, इस तरह से देखना कि इसमें पूछा गया है not true. Right answer क्या हो जाएगा इसका? RBI headquarter of the headquarter of RBI is in Mumbai, right. It was set up as a private shareholder banks with a capital of rupees 5 crore, right. RBI was nationalized on 1st January 1949 is right. RBI was established on April 1st 1935 in Mumbai is wrong. In Kolkata is the right. ठीक है। RBI is responsible for the control issue on maintaining supply of Indian rupee is the right. तो इसका, इसका क्या हो जाएगा? Option D is the correct answer. ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा। आपको जो प्रीवियस इंफॉर्मेशन दी है और भी जो क्वेश्चंस पढ़ाए जाते हैं उनमें भी इस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आपने इसको डिटेल्स में इसलिए पढ़ना है, सारे पॉइंट्स क्लियर करते चलना है। इसी तरह से क्वेश्चन आते हैं एग्जाम्स में। ठीक है, next question, which mission has been launched by RBI to make every citizen a user of digital payments? तो आरबीआई ने प्रत्येक नागरिक को डिजिटल भुगतान का यूजर बनाने के लिए कौन सा मिशन शुरू किया है? तो वो है हर पेमेंट डिजिटल, ये मिशन शुरू किया है। While digital payments have skyrocketed during the past few years, a significant portion of the population still does not use a single digital payments for day-to-day transactions. ठीक है, आरबीआई ने ऐसा बोला है कि आप प्रत्येक नागरिक, जो भारत का प्रत्येक नागरिक है वो डिजिटल पेमेंट यूजर्स बने। इसी मिशन को पूरा करने के लिए आरबीआई ने हर पेमेंट डिजिटल जो कैंपेन है ये लॉन्च किया है। ठीक है, मिशन क्या नाम है इसका? हर पेमेंट डिजिटल। क्योंकि अभी भी ऐसा तो काफी लोग जो हैं वो यूज करते हैं अपना डिजिटल पेमेंट्स, लेकिन बहुत सारा आबादी का जो कुछ परसेंटेज है वो छूट गया है, वो लोग नहीं करते डे टू डे लाइफ में। सभी को टारगेट करके आरबीआई ने हर पेमेंट डिजिटल नाम का एक मिशन शुरू किया है। ठीक है, इसका देख लेते हैं। In order to bridge the gap, RBI governor Shaktikanta Das launched a mission Har payment digital with the aim of make every citizen in the country user of digital payments as part of Digital Payment Awareness Week 2023, जिसका थीम है adopt digital payments and teach other also is the theme of, किसका थीम है ये? तो डिजिटल पेमेंट अवेयरनेस वीक 2023 का ये थीम है। इसी पे बेस्ड एमसीक्यू है, ये जो है स्टेटमेंट बेस्ड है। Consider the following statement regarding Har payment digital mission, what is the right answer? पूछा गया है कि कौन सा करेक्ट रहेगा इन सब में से। ठीक है, it has been launched by RBI on the occasion of digital payment awareness week 2023। ठीक है, right. The campaign of theme digital payment अपनाओ औरों को भी सिखाओ, तो ये हिंदी में है, ये सेम है। Adopt digital payment and teach other also English में है। ठीक है, लेकिन मोस्टली आप लोगों को इंग्लिश में ही याद करना है, कभी कभी ना मीनिंग चेंज हो जाता है हिंदी में, तो आप लोग इसको इंग्लिश में ही याद करेंगे, adopt digital payment and teach other also. ठीक है, As part of the mission, RBI has launched 75 digital villages program under which 75 villages across the country will be adopted to convert them into digital payments enabled village is the right option. D is the right answer. ठीक है, ऑप्शन डी 1 2 एंड 3 ये तीनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। इस तरह से आपसे क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। Next question, RBI Governor Shaktikanta Das laid the foundation stone of the central bank's data center and an institute for computing and cyber security training in dash. तो पूछा क्या गया है कि आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांता दास ने कहां पर, तो राइट आंसर क्या है, भुवनेश्वर में एक सेंट्रल बैंक के डेटा सेंटर और कंप्यूटिंग और साइबर सुरक्षा प्रशिक्षण के लिए एक संस्थान की आधारशिला रखी है। The governor of RBI Shaktikanta Das initiated the establishment of Greenfield Data Center and Enterprise Computing and Cyber Security Training Institute in Bhubaneswar, Odisha during a foundation stone laying ceremony. ठीक है, कहां पर किया है? भुवनेश्वर। इस तरह से क्वेश्चन है, पूछा क्या गया है, consider the following statements regarding greenfield data center of RBI. पूछा क्या गया है कि कौन सी करेक्ट है, तो RBI governor laid the foundation stone for establishment of a greenfield data center and enterprises computing and cyber security training institute in Bhubaneswar, Odisha. Only one is the right answer. ये राइट आंसर है, निचले रॉन्ग है क्योंकि यहाँ पे Hyderabad Telangana is the wrong, Bhubaneswar Odisha is the right answer. ठीक है, next, dash launches two survey to gather useful inputs for monetary policy. RBI RBI ने मौद्रिक नीति के लिए उपयोगी इनपुट इकट्ठा करने के लिए दो सर्वेक्षण किए हैं। देख लेते हैं। RBI of launched two key survey, the result of which provide useful inputs for central bank bi-monthly monetary policy. One of the survey is to know, पहला सर्वे देख लेना, to know inflation expectation of households and other is to gauge the consumer confidence. ठीक है, ये दो सर्वे किए हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। इसी के रिगार्डिंग आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं हिंदी इंग्लिश दोनों में। इनमें आपने वीडियो को पॉज करके या पीडीएफ डाउनलोड करके जरूर पढ़ना है इन सारे पॉइंट्स को। Next question, how many countries have been given permission by the RBI to trade in rupees recently? तो आरबीआई ने कितने देशों को रुपये में व्यापार करने की अनुमति दी है, वो है 18 देश। ठीक है, 18 देशों को ये परमिशन दी है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। RBI has permitted banks from 18 countries to open so special vostro accounts to settle payments in rupees, the government said. ठीक है, स्पीकिंग राज्यसभा यूनियन मिनिस्टर, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको दी गई है। 18 कंट्रीज भी आपको यहाँ पे दी गई हैं, कौन कौन सी हैं इस पॉइंट में, ये सारी कंट्रीज के नाम आप लोग पढ़ सकते हैं। फिजी, जर्मनी, गुयाना, इसराइल, ये सब, न्यूजीलैंड, म्यांमार, ये सारी 18 कंट्रीज हैं जिनके नाम आपको दिए गए हैं। इनको आराम से आप पढ़िए वीडियो को पॉज करके या पीडीएफ डाउनलोड करके। इस पर रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन बनता है वो हम देख लेते हैं किस तरह से बन सकता है। Consider the following statement regarding permission to countries by the RBI to trade in rupees. Right answer क्या हो जाएगा इसका?
पूछा क्या गया है, कौन सा करेक्ट है? The RBI has permitted banks from 18 countries to open special vostro rupee accounts to settle payments in rupees, right? 18 nations include, तो ये सभी नेशंस इंक्लूड हैं 18, राइट, ठीक है। 1 एंड 2 ये दोनों सही हो जाएंगे, ऑप्शन सी। इस तरह से ही स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स, सैंपल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? Reserve Bank of India has signed a MOU with the central bank of which among the following countries to enhance cooperation and jointly enable innovation in financial products and services. RBI ने वित्तीय उत्पादों और सेवाओं में सहयोग बढ़ाने और संयुक्त रूप से नवाचार को सक्षम करने के लिए किस देश के सेंट्रल बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो है UAE, United Arab Emirates is the right answer. The RBI on 15th of March said that the MOU with the Central Bank of United Arab Emirates for promoting innovations in financial products and services. Both central banks will collaborate on various emerging areas of fintech, especially CBDCs, and explore interoperability between the CBDCs of UAE Central Bank and the RBI. ठीक है, यही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसके रिगार्डिंग सेकंड आप पढ़ सकते हैं। चलेंगे नेक्स्ट पे। Which organization launched the second global hackathon Harbinger 2023 Innovation for Transformation with the theme Inclusive Digital Services? Right answer क्या हो जाएगा? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। सबको पता ही आरबीआई लॉन्च जो है हैकाथन हार्बिंगर 2023 2021 आरबीआई ने ही के लॉन्च किया था, ठीक है। तो आरबीआई इसका राइट आंसर है। क्या बोला गया है? RBI announce the second global hackathon Harbinger 2023। Second क्यों बोल रहे हैं, इससे पहले कब हुआ था? इससे पहले 2021 में, 2021 में, ठीक है। Um, Harbinger 2023 innovation for transformation with the theme, theme क्या है? Inclusive digital services. एम क्या है? ये सारे पॉइंट्स हैं। Fintech have been invited to develop solutions that have the potential to make digital financial services accessible to the differently abled, facilitate efficient compliance, extend the reach of central bank digital currencies and enhance the scalability of blockchains. ठीक है, रजिस्ट्रेशन फ्रॉम द हैकाथन, ये सब मैंने आपको इंफॉर्मेशन जो अपना करवाया था आप लोगों को monthly banking and financial awareness, उसमें मैंने कवर किया था, ठीक है। हैकाथन जो है वो होस्टेड हुआ था किसके द्वारा? एपेक्स प्लेटफॉर्म, ठीक है, application program interface exchange. First की बात करेंगे इसमें, जो फर्स्ट था ग्लोबल हैकाथन वो 2021 हार्बिंगर 2023 इनोवेशन फॉर ट्रांसफॉर्मेशन, उसका थीम था स्मार्टर डिजिटल पेमेंट्स 2021 हार्बिंगर 2021 का। और अभी जो 2023 है इसका थीम है इंक्लूसिव डिजिटल सर्विसेज। इंपॉर्टेंट है दोनों का थीम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे।
RBI financial literacy week has started from dash to dash. तो कब से कब तक मनाया है आरबीआई ने अपना फाइनेंशियल लिटरेसी वीक? 13 से 17 फरवरी तक मनाया है। RBI financial literacy week started on 13 and, and will last 17th of February 2023. ठीक है, RBI has been conducted this every year since 2016. 2016 से आरबीआई हर साल मना रहा है अपना फाइनेंशियल लिटरेसी वीक। 2016 से स्टार्ट हुआ है। थीम क्या है इस बार का? Good financial behavior, your savior is the theme of Financial Literacy Week by the RBI. Next question. Payment acceptance device under PIDF increased to 1.87 crore till December 2022. ठीक है, इसी के रिगार्डिंग है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसी के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और ये टेबल के साथ मैंने आपको समझाया है कि कितनी डिवाइसेस थी, location, physical device, digital device, total आपका प्लस करके कितना हो जा रहा है ये। ठीक है, इसको प्लस करेंगे आप, फिजिकल डिवाइस और डिजिटल डिवाइस 1.87 करोड़ या कितना हो गया अप्रॉक्स, अप्रॉक्स 1.87 करोड़। ठीक है, ये आप देख सकते हैं इनको प्लस करके। यहाँ पे लोकेशन है कहाँ पे, tier 3 tier 4 centres, north east, UTs, Jammu and Kashmir, Ladakh, इन सभी को इंक्लूड करने के बाद फिजिकल और डिजिटल डिवाइस में कितनी हो गए 1.87 crore. Next question, According to RBI guidelines, foreign contribution must be received only in the FCRA account of which of the following banks? पूछा गया है कि आरबीआई के दिशा निर्देशों के अनुसार निम्न में से किस बैंक ने एफसीआरए खाते में ही विदेशी अंशदान प्राप्त किया जाना है, तो वो है SBI. SBI is the right answer. Reserve Bank of India vide its circular dated 16th of Feb 2023 regarding to introduction of Foreign Contribution Regulation Act FCRA related transactions code NEFT and RTGS system. ठीक है, in terms of extend requirements of Ministry of Home Affairs Government of India, the donor details such as name, address, country of origin, amount, currency and purpose of remittance are required to be captured in such transactions and SBI is required to report the same to MHA on daily basis. ठीक है, चलेंगे नेक्स्ट पे। जीओआई यानी कि government of India supported line of credit for US dollar dash million to the government of Republic of Maldives. Right answer क्या हो जाएगा? 100 मिलियन यूएस डॉलर। बोला क्या गया है? A line of credit is a credit facility extended by a bank or other financial institutions to a government business or individual customer that enables the customers to draw on the facility when the customers needs fund. ठीक है, तो मालदीव गणराज्य की सरकार के लिए भारत सरकार द्वारा समर्थित line of credit 100 million US dollar है। नेक्स्ट, इसी के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप देख सकते हैं। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा?
RBI has issued final guidelines on interest rate risk in banking book IRRBB. This is circular is not applicable to which of the following? पूछा गया है कि RBI ने बैंकिंग बुक में ब्याज दर जोखिम पर अंतिम दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, यह परिपत्र निम्नलिखित में से किस पर लागू नहीं होता है? तो RRB, small finance bank, payments bank, local area bank. Right answer हो जाएगा option E, all of the above. इन सभी पर यह लागू नहीं होता है। Interest rate risk in banking books refers to the current or prospective risk to banks, a capital and earning arising from adverse movement in interest rate that affect in banking posi-, book position. Excessive IRRBB can pose a significant risk to banks' current capital base or future earnings. These guidelines accordingly require banks to measure, monitor and disclose their exposures to IRRBB. ठीक है, इसी के रिगार्डिंग आपको एक्सप्लेन किया गया है विद टेबल, आप इसको देख सकते हैं जैसा सुटेबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई, आरबीआई क्या पूछा गया है? Financial statement presentation and disclosures direction 2021 shall apply to which of the following? Right answer क्या हो जाएगा इसका? State cooperative bank, central cooperative bank, option B, sorry C, both A and B. RBI direction 2021 master direction are applicable to commercial banks or primary urban cooperative banks. It has now been decided to make this master direction also applicable to state cooperative banks and central cooperative banks, also referred to as district central cooperative banks. The master direction shall apply to state and central cooperative banks, together referred as rural cooperative banks of RCBs. ठीक है, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है? RBI grants in principle approval to dash entities for payment aggregator license. तो 32, ठीक है, आरबीआई पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस के लिए 32 जो, अ, संस्थाओं को सैद्धांतिक मंजूरी देता है। एंटिटीज कितनी है? 32। Payment aggregator provide payment related services to merchants by bundling by different modes of payment and packaging them in a central solution. RBI has granted a total of 32 principal authorizations to existing payment aggregator to operate as online payment aggregator according to a press statement issued by central bank. RBI also granted a total of 19 new online PA authorizations to firms including GrowPay Services, JustPay Technology, Msoft Technology, Tata Payments and Zoho Payment Tech.
Next question, RBI will soon start a pilot program to introduce which of the following machines that use QR codes. ठीक है, तो आरबीआई क्यूआर कोड का उपयोग करने वाली निम्न में से कौन सी मशीनों को पेश करने के लिए जल्द ही एक पायलट प्रोग्राम शुरू करेगा? तो वो है कॉइन वेंडिंग मशीन। ठीक है, coin vending machine. Shaktikanta Das, the governor of RBI, announced that a pilot program to introduce coin vending machine that use QR codes will begin shortly. ठीक है, इसी के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में दिए गए हैं, आपने इनको जरूर देखना है, वीडियो को पॉज करके या फिर पीडीएफ डाउनलोड करके, जैसे भी आपको सुटेबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है? India received highest ever foreign inward remittances in a single year of dash million dollar in financial year 21-22। Right answer क्या है? 89,127 मिलियन डॉलर। तो भारत ने वित्त वर्ष 2021-22 में 89,127 मिलियन डॉलर के एक वर्ष में अब तक का सबसे अधिक विदेशी आवक प्रेषण प्राप्त किया है। During 21-22, India received foreign inward remittances of 89,127 million, which was the highest ever inward remittances received in a single year. The World Bank defines remittances as the sum of workers' remittances, comp-, compensations of employees and migrants transfer as recorded in the IMF balance of payments. Remittances are vital source of households income for low and middle income countries. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि RBI digital payment index, a measure of extent of digitization of payments across the country, rose to कितना? 377.46 in September 2022 from 349.30 in March. बोला गया है कि आरबीआई का डिजिटल भुगतान सूचकांक देश भर में भुगतान के डिजिटलीकरण की सीमा का एक उपाय सितंबर 2022 में मार्च में 349.30 से बढ़कर 377.46 हो गया। Digital payment across the country registered a growth of 24.13% in the year through September 2022 as per the RBI Digital Payment Index, which measures the adoption of online transactions. ठीक है, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। NPCI has asked UPCI participants like Paytm, Google Pay, etc. to allow international mobile number for transactions through UPI by 30th April 2023. तो एनपीसीआई ने यूपीआई प्रतिभागियों जैसे कि पेटीएम, गूगल पे आदि से कहा कि वे 30 अप्रैल 2023 तक यूपीआई के माध्यम से लेन देन के लिए अंतर्राष्ट्रीय मोबाइल नंबर की अनुमति जरूर दें। NPCI has instructed members of the UPI ecosystem to allow non-residents account types such as NRE, NRO accounts having international mobile number to get on board and transact through UPI. ठीक है, NPCI will be enabling transactions from the mobile number having country codes of Singapore, Australia, Canada, Hong Kong, Oman, Qatar, USA, Saudi Arabia, UAE and the UK, along with the current domestic country code. The government body has asked the UPI participants such as Paytm, Google Pay and more to put in place of mechanism by April 30. And next question. RBI rationalizes reporting of foreign investment in a single master form and firms portal. What is the full form of firms? Firms की full form मैंने क्या बताई थी? Foreign Investment Reporting and Management System is the full form of firms. It is advised to authorized dealer category I banks that the allowing following changes are being implemented with respect to the reporting of foreign investment in SMF and firms portal. The form submitted on the portal will be auto acknowledged. The AD banks will verify, shall verify the same within 5 working day based on the upload documents and as specified. Next में क्या बोला गया है? Credit to agriculture and allied activities rose by what percent in December 2022 as compared with 14.2% a year ago? 11.5%। ठीक है, दिसंबर 2022 में कृषि और संबद्ध गतिविधियों के लिए ऋण एक साल पहले के 14.2% की तुलना में कितने प्रतिशत की दर से बढ़ा है? तो वो है 11.5%। कैसे? तो credit to agriculture allied activity rose by 11.5% in December 2022 as compared with 14.2% a year ago. Credit growth to industry improved to 8.7% in December 2022 from 7.3% in December 2021. Credit to services sector rose by 19.7% in December 2022 as compared with 14.2% a year ago. Personal loan grew by 20.2% in December 2022 from 14.9% a year ago. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया है? Who has been reappointed as RBI deputy governor? तो आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर के रूप में किसको रीअपॉइंट किया गया है? तो वो है माइकल देवब्रता पात्रा, एमडी पात्रा शॉर्ट में उनका नाम है। ये है आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर, इनको रीअपॉइंट किया गया है। RBI governor appointed under section 8 of the RBI Act 1934. The central government has the power to appoint governors and deputy governors of the Reserve Bank of India. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, किस एक्ट के अंडर। तो ये आपको बताया गया है कि आरबीआई गवर्नर नियुक्त आरबीआई अधिनियम 1934 की धारा 8 यानी कि सेक्शन 8 ऑफ the RBI act 1934 केंद्र सरकार के पास आरबीआई में गवर्नर और डेप्यूटी गवर्नर नियुक्त करने की पावर है। The central government has reappointed doctor M D Patra as deputy governor RBI for a further period of 1 year with effect from fifteenth of January 2023। ठीक है, ये माइकल देवव्रत पात्रा है, इनको अपॉइंट किया, रीअपॉइंट किया गया है आरबीआई का deputy governor. Next question, RBI to guide inflation towards 14% target by which year? तो आरबीआई किस वर्ष तक मुद्रास्फीति को 4% लक्ष्य की ओर निर्देशित करेगा? 2024 इज द राइट आंसर। ठीक है, RBI 2023 monetary policy objective is to hold inflation within the mandated tolerance band and guide it towards the medium term targeted of 14% by 2024, it said in its monthly bulletin published. ठीक है, आरबीआई 2023 की मौद्रिक नीति का उद्देश्य अनिवार्य सहनशीलता बैंड के भीतर मुद्रास्फीति को पकड़ना है और इसे 2024 तक 4% के माध्यम से अवधि के लक्ष्य की ओर निर्देशित करना है। यह अपने मासिक बुलेटिन में प्रकाशित हुआ है। Next, RBI has extended time up to dash for renewal of agreement for existing safe deposit locker. पूछा क्या गया है कि आरबीआई ने मौजूदा सुरक्षित जमा लॉकर के लिए समझौते के नवीनीकरण के लिए कब तक का समय बढ़ाया है? थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2023 तक का। ठीक है, RBI has decided to extend the deadline for banks to completely the process of renewal of agreements for the existing safe deposit locker in phased manner by December 31st, 2023, with intermediate milestone of 50% by June 30, 2023 and 75% by September 30, 2023. Next question, RBI's financial literacy and inclusion survey on digital banking awareness and knowledge among the rural and urban population across the country was based on how many parameters? देश में ग्रामीण, देश भर में ग्रामीण और शहरी आबादी के बीच डिजिटल बैंकिंग जागरूकता और ज्ञान पर आरबीआई का वित्तीय साक्षरता और समावेशन सर्वेक्षण कितने मापदंडों पर आधारित था? Option B is the right answer. ठीक है, अब pan India financial literacy and inclusion survey conducted by the RBI. Financial ये सब आपको इस पूरे डेटा में दिया गया है, समझाया गया है डिटेल्स में। चलेंगे नेक्स्ट पे। RBI will issue sovereign green bonds of how much rupee in two tranches of January 25 and February 9। तो आरबीआई ने 25 जनवरी और 9 फरवरी को दो किस्तों में कितने रुपए के सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड जारी करेगा? तो 8000 crore is the right answer. RBI will auction 16,000 crore of sovereign green bonds in two tranches. The RBI will auction 5 years and 10 years green bonds worth 4,000 crore each on 25 January and, and on 9 February and this would be a uniform price auction. ठीक है, क्या बोला गया है इसमें? आरबीआई दो चरणों में 16,000 करोड़ रुपए के सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड की नीलामी करेगा। आरबीआई 25 जनवरी और 9 फरवरी को चार चार हजार करोड़ रुपए के 5 वर्षीय और 10 वर्षीय ग्रीन बॉन्ड की नीलामी करेगा। यह एक समान मूल्य नीलामी होगी। Next question, what is the theme of the fourth cohort of regulatory sandbox by RBI? RBI के द्वारा विनियामक सैंडबॉक्स के चौथे समूह का थीम क्या है? Prevention and mitigation of financial frauds is the theme. ठीक है, RBI close sorry chooses six businesses of for the test phase of the fourth cohort of the regulatory sandbox on the theme Prevention and Mitigation of Financial Frauds from the 9 applicants on January 5, 2023. The RS was created on August 13 to 2019 in accordance with the Working Group on, on the Financial Stability and Development Council Subcommittee on FinTech and Digital Banking. ठीक है, Next question. On 4th of January 2023, RBI released the annual report of the Ombudsman Scheme for the period of April 1st, 2021 through March 31st, 2022. Which of the following zone received the highest volume of complaints? ठीक है, 4 जनवरी 2023 को आरबीआई ने लोकपाल योजनाओं की वार्षिक रिपोर्ट 1 अप्रैल 2023 से 31 मार्च 2022 तक की अवधि के लिए जारी की है। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को सबसे अधिक शिकायतें मिली हैं? तो वो मिली है नॉर्थ जोन को। ठीक है, the north zone will a 8 of the 22 OBOs received the highest volume, कितना 42.70% of complaints, followed by the West and South zone share the complaints related to ATM, debit cards, and 14.65% of the total were the highest, followed by complaints related to mobile electronic banking at 13.64%. ठीक है, इसी के रिगार्डिंग पूरा इंफॉर्मेशन आपको दी गई है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following banks are identified by RBI as domestic systematically important banks? तो निम्न में से किस बैंक की पहचान आरबीआई के द्वारा डी-सिब्स के रूप में की गई है? वो है all of the above. ICICI, HDFC, SBI, ये सभी बैंकों की की गई है। SBI, ICICI Bank and HDFC Bank continue to identified as domestically important banks under the same bucketing structure as in the 21st 2021 list of D-SIBs. ठीक है, बोला क्या गया है इसमें कि SBI, ICICI and HDFC bank को उसके बकेटिंग ढांचे के तहत घरेलू व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण बैंकों के रूप में पहचाना जाना जारी है, जिसे कि डीएसआईबी की 2021 की सूची में था। ये पूरी लिस्ट है, बकेटिंग आप देख सकते हैं। SBI 0.60%, ठीक है, बकेट 3। एचडीएफसी और ICICI bank 0.20% bucket first. RBI to migrate payments fraud reporting module to Daksh from dash 1 January 2023, ठीक है। आरबीआई भुगतान धोखाधड़ी रिपोर्टिंग मॉड्यूल को 1 जनवरी 2023 से दक्ष में माइग्रेट करेगा। RBI has decided to migrate the Central Payment Fraud Information Registry through which scheduled commercial bank and non-bank prepaid payment instruments issuer report payments fraud to its advanced supervisory monitoring system Daksh from January 1st, 2023. ठीक है। Next question, what is the maximum limit for individuals to invest in sovereign gold bonds scheme? तो व्यक्तियों के लिए सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम योजना में इन्वेस्ट करने की अधिकतम सीमा कितनी है? तो वो है 4 kilo, 4 KG is the right answer. Investor can buy sovereign gold bonds in denominations of 1 gram of gold in multiple. Investors should have buy a minimum of 1 gram of gold to invest in the SGB scheme. The maximum limit of subscription is 4 kg for individuals, 4 kg for Hindu undivided families. For trust and similar entities, the maximum limit is 20 kg this fiscal. The government can revise this limit from time to time. ठीक है, time to time government इसको रिवाइज करती रहती है स्कीम को। इसी के रिगार्डिंग आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं हिंदी इंग्लिश दोनों में। Next question, the RBI medium term strategy framework for the period of 2023-2025 named Utkarsh 2.0 was launched by Shri Shaktikanta Das. बोला गया है कि 2023-2025 की अवधि के लिए आरबीआई की मध्यम अवधि की रणनीति की रूपरेखा जिसका नाम उत्कर्ष 2.0 है श्री शक्तिकांता दास द्वारा शुरू की गई थी। RBI medium term strategy framework for the period of 2023-2025 Utkarsh 2.0 was launched by Shri Shaktikanta Das, Governor RBI. The first strategy framework covering the period 2019-2022 was launched in July 2019. Next question, uh, which of the following has allowed hedging of gold price risk in overseas market? तो किसने विदेशी बाजारों में hedging of gold price risk की अनुमति दी है? वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है। Resident entities in India are currently not permitted to hedge their exposures to price risk of gold overseas market. On a review, it has been decided to permit eligible entities to hedge their exposures to price risk of gold on exchanges in the International Financial Services Center recognized by the International Financial Services Centers Authority. ठीक है, भारत में निवासी संस्थाओं को वर्तमान में विदेशी बाजारों में सोने के मूल्य जोखिम के प्रति अपने जोखिम को हैज करने की अनुमति नहीं है। समीक्षा करने पर यह निर्णय लिया गया है कि पात्र संस्थाओं को अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण द्वारा मान्यता प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र में एक्सचेंजों पर सोने के मूल्य जोखिम के को हैज करने की अनुमति दी जाए। नेक्स्ट है the RBI said any person looking to acquire more than dash percent stake in a bank will need prior approval from the regulator. ठीक है, क्या पूछा गया है इसमें कि आरबीआई ने कहा कि किसी भी व्यक्ति को बैंक में कितने परसेंट, फाइव परसेंट से अधिक हिस्सेदारी हासिल करने के इच्छुक व्यक्ति को नियामक से पूर्व अनुमोदन की आवश्यकता होगी। RBI said any person looking to acquire more than 5% stake in bank will need prior approval from the regulator. तो भारतीय रिजर्व बैंक ने यह कहा कि किसी भी व्यक्ति को बैंक में 5% से अधिक हिस्सेदारी हासिल करने के इच्छुक व्यक्ति को नियामक से पूर्व अनुमोदन की आवश्यकता होगी। इसके साथ ही हमने कंप्लीट किया है सिक्स मंथ का हमारा पूरा RBI circular. ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है आपके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो ग्रेड बी एग्जाम है उसके लिए। ठीक है, तो ये आपने पूरा पढ़ना है, डिटेल्स में पढ़ना है, कुछ भी पॉइंट्स ऐसे बिल्कुल लाइन बाय लाइन पढ़ना है, कुछ भी मिस नहीं करके जाना है। क्वेश्चंस बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, डीप में पूछे जाते हैं, पूछे गए हैं जो एग्जाम्स हुए हैं, आरबीआई का स्पेशल एग्जाम है तो आपने डिटेल्स में सब कुछ पढ़ के जाना है, लाइन बाय लाइन पढ़ के जाना है। वीडियो को पॉज करके पढ़ें, डाउनलोड करके पढ़ें, जैसे आपको सुटेबल है वैसे पढ़ें, पूरा कंटेंट पढ़ें, कुछ भी मिस नहीं करना है। कंटेंट ये नहीं कि मैम ने स्किप कर दिया तो हमने भी स्किप कर दिया, नहीं, आपने उस कंटेंट को लाइन बाय लाइन जरूर पढ़ना है जैसे सुटेबल है। और सिक्स मंथ बैंकिंग अगर आपने क्लास नहीं देखी है, वो वीडियो चैनल पे आ चुका है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके उसको देखिए, उसको भी पढ़िए, उससे भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उसमें भी कंटेंट आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया गया है, वो भी आपने लाइन बाय लाइन जरूर पढ़ना है। सब कुछ आपने पढ़ना है, कुछ भी मिस नहीं करना है, क्योंकि एग्जाम्स में क्वेश्चन जो हैं काफी डीप में पूछे जाने लगे हैं। अब काफी स्टूडेंट्स कहते हैं मैम क्वेश्चन बहुत डीप में आते हैं, तो कंटेंट काफी हेल्पफुल रहता है। इस वजह से आप लोगों ने अच्छे से पढ़ना है, कंटेंट आपके लिए हेल्पफुल है, क्वेश्चन डीप में भी आएगा तो आप आंसर कर पाएंगे, क्योंकि आपने पूरा डिटेल्स में न्यूज अच्छे से पढ़ी है। ठीक है, इसलिए सिक्स मंथ का हमारा कंप्लीट हो गया है RBI circular, काफी हेल्पफुल है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। और आप लोग मुझसे डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जरूर जुड़ सकते हैं, इन सभी के लिंक दिए गए हैं आप लोगों को, आप लोग जरूर ज्यादा से ज्यादा जुड़िए, जिससे आप लोगों को सभी एग्जाम्स, बैंक क्लासेस के रिलेटेड नोटिफिकेशन मिल सके। और क्लास, अगर आप क्लास में नए हैं, चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम क्लास देख रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको आने वाले सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। और क्लास अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिए, सब्सक्राइब जरूर करिए और शेयर जरूर करिए। अदर स्टूडेंट्स को चैनल का नाम जरूर बताइए। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you, thanks for watching.